नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। महाराष्ट्र की राजनीति में हुए बड़े उलटफेर की वजह से पूरे देश में सियासी हवाएं तेज के साथ चलने लगी हैं और कड़ाके की ठंड में गर्मी का एहसास भी होने लगा है। लेकिन ऐसे में महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे ने कह दिया है कि ये तो बस ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है, जिसके बाद विपक्षी पार्टियों में कोहराम मचा हुआ है। इतना ही नहीं, एकनाथ शिंदे ने ऐसा क्यों कहा है, उसके पीछे की वजह अगर आप जानेंगे तो आपके भी होश उड़ जाएंगे और सोचेंगे कि ऐसे वक्त में जब Congress लोगों के बीच में खुद को मजबूत दिखाने की कोशिश कर रही है तो उसे जबरदस्त झटका लगा है, जिसके बाद कई सारे सवाल सुलग रहे हैं।
क्यों मिलिंद देवड़ा ने छोड़ी Congress? क्या और भी नेता Congress से करेंगे किनारा? क्यों एकनाथ शिंदे ने कहा पिक्चर अभी बाकी है? क्या Congress के नेता छोड़ेंगे पार्टी?
Congress से इस्तीफा देने के बाद पूर्व सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री मिलिंद देवड़ा 14 जनवरी को ही बिना देरी के शिवसेना शिंदे गुट में शामिल हो गए। शिवसेना शिंदे गुट में शामिल होने को मिलिंद देवड़ा ने भावुक क्षण बता दिया और पीएम मोदी और सीएम एकनाथ शिंदे की जमकर तारीफ की। जैसे ही मिलिंद देवड़ा ने Congress को अलविदा कहा तो उसके बाद उनके दिल की भड़ास भी पार्टी पर जमकर निकली। Congress का हाथ छोड़ते ही मिलिंद देवड़ा ने Congress पार्टी को आड़े हाथों ले लिया। अपने भाषण में मिलिंद देवड़ा ने Congress पर हमला बोलते हुए कहा कि अब Congress का एकमात्र उद्देश्य है पीएम मोदी का विरोध करना। वहीं सीएम एकनाथ शिंदे ने मिलिंद देवड़ा का शिवसेना में स्वागत करते हुए कहा कि ये तो ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है। जिसके बाद सियासत में हड़कंप मच गया है, क्योंकि एकनाथ शिंदे ने जो कहा है उसके पीछे की वजह क्या है वो तो कुछ वक्त में ही पता चल जाएगी। लेकिन उनके बयान से एक बात तो साफ है कि अभी कुछ बड़ा होने वाला है और मिलिंद देवड़ा सिर्फ शुरुआत है, अभी और कौन-कौन आने वाला है वो देखना बेहद ही दिलचस्प होगा। लेकिन लोगों को संबोधित करते हुए एकनाथ शिंदे ने कहा कि
श्रीकांत तो डॉक्टर हैं, मैं तो डॉक्टर नहीं हूं, लेकिन विश्वास में लेकर मैंने डेढ़ साल पहले ऑपरेशन कर डाला, जबकि मैं डॉक्टर भी नहीं हूं। मुझे क्या मिला? उससे ज्यादा जरूरी है कि देश को क्या दे सकता हूं।
एकनाथ शिंदे यहीं पर नहीं रुकते हैं, वो आगे कहते हैं कि लोग घर में बैठने वालों को साफ करेंगे, उनके झगड़े में पड़ा तो आप अपना काम भी प्रभावित होता है, इसीलिए नहीं पड़ता हूं। मैंने डेढ़ साल में छुट्टी नहीं ली है, मैं हेलीकॉप्टर से खेती करने जाता हूं, ये आरोप लगता है। मैं सीएम हूं, कम टाइम में मुझे काम करना पड़ता है, हेलीकॉप्टर से फोटोग्राफी नहीं करता हूं, फोटोग्राफी से खेती बेहतर है। आगे उन्होंने कहा कि मुंबई को गड्ढे मुक्त करना है, स्वच्छता अभियान चला रहा है।
दो सालों में करेंगे। मुंबई देश का नंबर एक का शहर करेंगे। गरीबी हटी नहीं, गरीब हट गया। पीएम मोदी ने गरीबों के लिए काम किया, वो सबके लिए काम करते हैं, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। वो मुंबई आते हैं तो बाकी लोग परेशान होते हैं। दुनिया की अर्थव्यवस्था चरमरा गई है, हमारी अर्थव्यवस्था बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र के उद्योग बढ़ाने हैं, आपकी वजह से उद्योग भी यहाँ आएंगे। हमारी नई सरकार थी, फिर भी हमने एक लाख दस हजार करोड़ के उद्योग दावोस से यहाँ लाए। इस साल भी दावोस से एमओयू साइन करके यहाँ लाएंगे। मैंने बहुत सारे दौरे किए हैं, राज्य और राज्य के बाहर फील्ड पर काम करने वाला व्यक्ति हूं, मैं ऑफिस से काम नहीं करता हूं। इसके पहले मिलिंद देवड़ा ने कहा कि
मैं एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में Congress के साथ अपने परिवार का 55 साल पुराना रिश्ता खत्म कर रहा हूं। मेरी राजनीति सदैव सकारात्मक एवं प्रगतिशील रही है। मेरी विचारधारा आम लोगों की सेवा करना है। हम सभी को गर्व है कि आज महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे बहुत मेहनती हैं, सभी के लिए उपलब्ध हैं और जमीनी नेता हैं। वो आम आदमी के दर्द और आकांक्षाओं को समझते हैं।
पचपन सालों की भड़ास को निकालते हुए मिलिंद देवड़ा ने आगे कहा कि मुंबई और महाराष्ट्र को लेकर उनका दृष्टिकोण बड़ा है, इसीलिए मैं उनके हाथ मजबूत करना चाहता हूं। प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह के पास देश के लिए एक विजन है। मिलिंद देवड़ा ने आगे कहा कि इसीलिए मैं शिवसेना के हाथों को मजबूत करना चाहता हूं। मिलिंद देवड़ा ने कहा कि शिवसेना से हमारे पुराने रिश्ते हैं। बाला साहेब के आशीर्वाद से मेरे पिता मुरली देवड़ा मुंबई के मेयर बने थे। मेरे पिता और शिंदे में एक समानता है, दोनों सामान्य परिवार से आते हैं। दोनों ने नगर सेवक के रूप में शुरुआत की। मुरलीबाई केंद्र में मंत्री बने, आप कड़ी मेहनत से मुख्यमंत्री बने। उन्होंने कहा कि मुझ पर झूठा आरोप लगाने से पहले शिंदे ने मुझे पार्टी में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया। शिंदे साहब अच्छे लोग चाहते हैं जो मुंबई महाराष्ट्र के हित के लिए काम कर सके। एकनाथ शिंदे का मानना है कि मैं सांसद बनकर अच्छा काम कर सकता हूं। उन्होंने विश्वास किया। मिलिंद देवड़ा ने कहा इसके लिए धन्यवाद। उन्होंने कहा कि मेरे साथ कुछ मराठी भाषी और कुछ हिंदी भाषी हैं। सुबह से कई लोग फोन कर रहे हैं, पूछ जा रहा है कि आपने अपने परिवार से रिश्ता क्यों तोड़ लिया। पार्टी की चुनौतियों के दौरान भी मैं पार्टी के प्रति वफादार रहा, लेकिन दुख की बात यह है कि आज की Congress और उन्नीस सौ अड़सठ की Congress में बहुत बड़ा अंतर है। अगर Congress ने योग्यता और योग्यता को महत्व दिया होता तो मैं यहाँ नहीं बैठा होता। एकनाथ शिंदे को एक बड़ा फैसला लेना पड़ा, मुझे भी लेना पड़ा। उन्होंने कहा कि तीस साल पहले वित्त मंत्री रहते हुए मनमोहन सिंह ने आर्थिक सुधार किए थे। उस समय Congress ने केवल उद्योगपतियों का अपमान किया, उद्योगपतियों को गद्दार कहा गया। आज यही पार्टी मोदी के खिलाफ बोल रही है। कल को अगर मोदी कही कि Congress अच्छी पार्टी है तो वो इसका भी विरोध करेंगे। उन्होंने आगे कहा कि केवल मोदी विरोध ही इस पार्टी का एजेंडा है। वहीं दूसरी तरफ Congress के कुछ नेताओं ने मिलिंद देवड़ा का मजाक उड़ाया तो कुछ ने उनके खिलाफ ही बोलना शुरू कर दिया है। दरअसल देवड़ा के पार्टी छोड़ते ही Congress के नेता ही उनके खिलाफ हो गए। mumbai congress अध्यक्ष वर्षा गायकवाड़ ने कहा कि
ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि पूर्व केंद्रीय मंत्री मिलिंद देवड़ा ने उस दिन पार्टी छोड़ने का फैसला लिया जिस दिन राहुल गांधी के नेतृत्व वाली भारत जोड़ो न्याय यात्रा हिंसाग्रस्त मणिपुर से शुरू हो रही है। देवड़ा को अपने फैसले पर एक बार फिर से विचार करना चाहिए।
वहीं महाराष्ट्र Congress प्रमुख नाना पटोले ने देवड़ा के इस्तीफे को भारत जोड़ो न्याय यात्रा से ध्यान हटाने के लिए भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी की एक चाल बताई। साथ ही उन्होंने देवड़ा का दो बार हारा उम्मीदवार कहकर मजाक उड़ाया। इसके अलावा पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण ने कहा कि देवड़ा दक्षिण मुंबई लोकसभा सीट से चुनाव लड़ना चाहते थे। गायकवाड़ ने एक वीडियो जारी कर दक्षिण मुंबई के पूर्व सांसद से अपने फैसले पर पुनर्विचार करने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि देवड़ा का परिवार और Congress परिवार एक है। उन्होंने कहा, ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि देवड़ा ने उस दिन पर पद छोड़ने का फैसला किया जब मणिपुर से भारत जोड़ो यात्रा शुरू हो रही है। मैं उनसे अपने फैसले पर पुनर्विचार करने का आग्रह करती हूँ। Congress हमेशा उनके साथ खड़ी रही है। उन्होंने कहा, Congress पार्टी इससे बेहद दुखी है। उन्हें ये समझने के लिए कि हम परिवार हैं और हमें एक साथ रहना है, इसके लिए एआईसीसी प्रभारी और मैंने मिलिंद देवड़ा के साथ बातचीत करने की कोशिश की। पूर्व मुख्यमंत्री और Congress कार्य समिति के सदस्य अशोक चव्हाण ने कहा कि देवड़ा दक्षिण मुंबई लोकसभा सीट से चुनाव लड़ना चाहते थे। उन्हें कोई और मौका मिल सकता था, लेकिन पद छोड़ना उनका फैसला है। शिवसेना के अरविंद सावंत, जो अब ठाकरे गुट के साथ हैं, 2014 और 2019 के आम चुनाव में देवड़ा को हराया था। इस पर नाना पटोले ने कहा कि भाजपा भारत जोड़ो यात्रा से डरी हुई है, इसीलिए वो अफवाह फैला रही है कि Congress टूट जाएगी। अब भाजपा और उसके सहयोगी यात्रा से ध्यान भटकाने के लिए दो बार हारे हुए उम्मीदवार को अपने साथ ले रहे हैं। ये प्रयास सफल नहीं होगा। पटोले ने कहा कि यात्रा का समापन मुंबई में होगा और ये एकनाथ शिंदे नीत शिवसेना, भाजपा और एनसीपी की अजित पवार गुट वाले सत्तारूढ़ गठबंधन का अंत होगा। सांसद गौरव गोगोई ने कहा, हम मणिपुर आए हैं, यहाँ के लोगों ने हमारा स्वागत किया है, क्योंकि केवल Congress और इंडिया गठबंधन मणिपुर के मुद्दे के बारे में बात करते हैं। इस समय अगर देवड़ा जी नहीं है तो ये उनका नुकसान है। इस यात्रा का खुलेआम मणिपुर के लोग स्वागत कर रहे हैं। शिवसेना यूबीटी सांसद संजय राउत ने कहा, सब सत्ता की राजनीति है, खोखे की राजनीति है और कुछ नहीं। हम Congress के वरिष्ठ नेता मुरली देवड़ा को जानते थे, वो एक महान नेता थे, वो Congress से बहुत जुड़े हुए और वफादार थे। Congress पार्टी से नाता तोड़ने के बाद देखना होगा कि क्या मिलिंद देवड़ा को वो मिलता है जिसके लिए उन्होंने Congress से 55 सालों का अपना नाता तोड़ दिया। सुलगता सवाल में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।